हलो फ्रेंड्स यूर वेल्कम टो मैं यूट्व चैनल सीवियल डिजाइन गैस इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुती सांदर क्लांग जो कि आप देख सकते हैं सिर्फ और सिर्फ 600 स्कॉयर फिट एरिया में बनने वाला है जिसका साइज है आपका 20 फिट वाई 30 फिट ये गाइस इस्ट फेसिंग है और बास्तु सास्त के अकोर्डिंग टू बीच के डिजाइन किया गया है इसमें आप दो बाइक पार्क कर सकते हैं और आपका डाइनिंग होल काफी कांदार प्लान देखने के लिए तो चलिए विडियो इस्टार्ट करते हैं अगर ये आपके यूज में आये तो आप कमेंट कर सकते हैं उसका जो पीडियाप है वो भी ले सकते है ओके तो यहां पर यह आपका चाहिस मैंगेट मिलता है इस्ट के सेंटर में यह आपका East direction है पर आपको मिल्कुल सेंटर में आपको मिलता है आपका मैंगेट जैसे ही मैंगेट से entry करेंगे तो यह आपका staircase and passage का area मिल जाता है जिसका साइज है ग्यारे फिट 10 इंच वाई साथ फिट 8 इंच जिसमें आपका पैसे जाए 5 फिट 6 इंच का यादि 5 फिट आपका पैसे जै और यहां से 3 फिट का जो आपका staircase आप जा रहा है तो यहां से क्लोक वाईज आप जाएंगे ऊपर की तरब तो यहां से जैसे entry करेंगे यहां पर 16 स्टेप जानने के बाद आप फस्ट पर पहुंच जाएंगे और यहां पर ventilation के लिए बिंडो भी दिया गया है इसकी trade का size आपका 10 इंच गाईज और राइजर आपनी building height के coding decide कर सकते हैं बाकी आप यहां से entry लेते हैं dining and hall में जिसमें आपको 3 feet का door मिल रहा है और यहां पर 5 feet की window भी आप राइट में देख सकते हैं तो राइट में आपको एक common toilet मिलता है जिसका size 5 feet 9 inch वाई 4 feet का है इसमें ventilation के लिए इधर ventilator provide किया गया है आप left में देख सकते हैं left में आपको kitchen दिया हुआ है जो कि आपके अगनी code में बना हुआ है जिसका size 6 feet 4 inch वाई 7 feet 8 inch है यह आपका window दी मिलता है जिससे proper ventilation होता रहेगा यहां पर आपको freezer के लिए option दिया गया है यह आपका close kitchen है जिसमें door लगेगा अगर आप open kitchen रखना चाहते हैं तो open भी बना सकते हैं यह guys dining and hall का size आपकी काफी अच्छा मिल गया है जिसमें 12 feet 5 inch वाई 10 feet 8 inch का है अब अगर शामने की तरफ चलें तो आपको यह door plus window मिलने वाली है जिसका size 3 feet 3 feet ओके अब next door जो आपकी bedroom है वो उसका size आपका same है 9 feet 1 inch वाई 10 feet guys यहां पर entry करेंगे तो आप यहां पर इसमें attach आपका toilet है जिसका size आपका 5 feet 9 inch वाई 4 feet है इसके ventilation के लिए आपको यहां पर ventilator दिया गया है इस OTS में OTS का size है आपका 3 feet by 2 feet और इस bedroom के ventilation के लिए आप 3 feet के window दी गई है और यहां पर 2 feet की window अंदर site dining in the hall में तो guys आज का plan आपको कैसा लगा में comment box में comment करके जरूर बताना और आप भी अगर अपना building design करवाना चाहते है तो description box में आप number दिया गया है वहां पर contact कीजिए मुझे अगर इसका PDF चाहि करते हैं अगर कोई भी जानगारी चाहिए तो भी आप message कर सकते हैं तो guys इसमें अगर आपको कोई भी modification चाहिए तो comment box में comment करके चरूर बताना फिर मिलते हैं next video में next plan के साथ तब ताथ जैहन बंदे मात्रा